नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे प्रोग्राम Zindgi Bane Asan में। दोस्तों, हमारी बहुत ही अमेजिंग सीरीज शुरू हो रही है जिसका नाम है एजुकेट टू रिजुविनेट। हम जानेंगे कि किस तरह से हम किसी भी तरह की बीमारी से बाहर कैसे निकले। इसके बारे में जानने के लिए हमारे साथ है करमजीत सिस्टर। आइए उनसे बातें करते हैं। Om Shanti sister, welcome to our show.
Om Shanti.
Sister, अ, हमारा जो पहला सीरीज़ रहा है बहुत ही खूबसूरत रहा है, हमें आपसे बहुत कुछ सीखने को मिला है। और इस सीरीज़ में, अ, मुझे सबसे बड़ा सवाल जो मन में आता है वो ये है कि बीमारियां हमें होती क्यों हैं, या, अ, मैं कहूँ हम बीमारी क्यों पड़ते हैं।
बहुत ही इम्पोर्टेंट सवाल है ये और this is very important to know for every person कि हम बीमार कैसे होते हैं, क्यों होते हैं या बीमारियां हमारे अंदर आती ही क्यों हैं।
राइट,
हम क्यों एक ऐसी ज़िंदगी जीने लगते हैं जिसमें हम किसी न किसी कष्ट से परेशान हो जाते हैं, है ना?
ट्रू,
तो आप देखेंगे, थोड़ा सा पीछे अगर चलें, आप देखेंगे कि फ्यू इयर्स बैक जब जब हमारा समाज स्वस्थ था तो स्वस्थ बच्चे पैदा होते थे।
राइट,
आज दो सिनेरियो हैं। नंबर एक, because of wrong treatment, because of wrong lifestyle या कुछ गलतियों की वजह से जब माँ बाप का लाइफस्टाइल और स्वास्थ्य खराब होता है तो वहाँ से ही एक अनहेल्दी बच्चे को जन्म मिलता है।
राइट,
तो ये एक सिनेरियो है जहाँ पे बाय बर्थ बच्चे के अंदर कुछ कमियां हैं, कमजोरियां हैं, कष्ट हैं या कोई बीमारियां हैं, या फिर कई बच्चे अपाहिज भी पैदा होते हैं।
जी,
There are many things. Second scenario is, the other side of the coin is, आप स्वस्थ पैदा हुए थे लेकिन कुछ प्रॉब्लम्स आने की वजह से, उनको सप्रेस करने की वजह से आपके अंदर बीमारियां पैदा हुई।
Okay,
And that is actually not disease but it is healing crisis.
Healing crisis,
Ji, I want to introduce this to everyone.
Ji,
Healing crisis, और I can say, I always say it's a happy crisis.
Happy and crisis, दीदी ये तो टोटली डिफरेंट वर्ड्स है।
Yes, yeah, it's a happy crisis, it's a healing crisis.
Okay,
So कहने का भाव है हम बीमार क्यों होते हैं, कैसे होते हैं। अब दो सिनेरियो ये है, बाय बर्थ बीमार है या बाद में बीमारी आई है, ठीक है।
जी,
अब उसके कारण, कारण क्या है बीमारी आने के, या कोई भी कष्ट जब आता है उसके कारण क्या है। Number one is healing crisis को डिजीज समझ लेना।
हीलिंग क्राइसिस को हैप्पी क्राइसिस ना समझकर उसको डिजीज़ समझ लेना, तो हम उसको सप्रेस करने की जर्नी पे चल पड़ते हैं।
ओके।
और सप्रेशंस की वजह से हमारे अंदर कोई ना कोई बीमारियां या कोई ना कोई तकलीफ़ें आनी शुरू हो जाती है। This is one cause.
Okay.
Other cause is our emotional issues. मान लीजिए there are no happy crisis, no healing crisis, और बाय बर्थ भी बीमार नहीं है और अभी भी कोई ऐसा चीज़ नहीं है कि हम हम बिल्कुल हेल्दी जी रहे हैं, लेकिन कोई इमोशनल इश्यूज आ गए घर में, आपके कार्यक्षेत्र में, आपकी फैमिली में या आपकी अपनी पर्सनल लाइफ में, जब वो इमोशनल फैक्टर्स आते हैं या जब कोई ट्रेजेडी हो जाती है या जब कोई भी हमारे आगे ऐसा हादसा हो जाता है या हम किसी से जुड़े हुए होते हैं वो अचानक इस दुनिया से चला जाता है, या फिर घर में ही कोई बच्चों के पेरेंट्स के साथ, हस्बैंड वाइफ के एक दूसरे के साथ, माता पिता के उनके यंग जनरेशन के साथ, या फिर आपके प्रोफेशन में, आपके वर्क प्लेस में आपके बॉस के साथ, एम्प्लॉयज़ के साथ, एम्प्लॉयर के साथ, अगर कहीं पर भी कोई इमोशनल इश्यूज आ रहे हैं, that also has a direct and very harmful effect on the body.
जी। जी। हम्म।
Because जब वो इश्यूज आएंगे, अगर आप उनको टैकल करने में माहिर नहीं हैं, अगर आप नहीं जानते कि अपने मानसिक स्तर पे आने वाली प्रॉब्लम को कैसे ओवरकम करना है, तो वो धीरे धीरे आपकी फिजिकल बॉडी पे उसका इफेक्ट होना शुरू हो जाएगा।
राइट। ओके।
सो एवरी प्रॉब्लम हमने डिस्कस पहले भी किया था, एवरी प्रॉब्लम और every disease arises from here.
जी।
पहले कोई संकल्प आएगा, पहले कोई थॉट आएगा, उससे इमोशंस जनरेट होंगे, फीलिंग्स जनरेट होंगी। वो जैसे इमोशंस हम फील कर रहे होंगे उसका प्रभाव हमारी बॉडी पे पड़ता है। So every problem it rises first over here in the mind, वहाँ से फिर धीरे धीरे वो बॉडी पे ट्रैवल करके मैनिफेस्ट होती है।
या
डिजीज ऐसे ही नहीं आती, इश्यूज मेंटल होते हैं। दिस इज वाई आज के दौर में maximum doctors are calling diseases to be psychosomatic, है ना।
right.
तो ब्रेन से, माइंड से वो चीज़ें बॉडी में मैनिफेस्ट होने लगती हैं। जब वो मैनिफेस्ट होती हैं तो फिर वो हमारी आंखों के सामने एक डिजीज़ के रूप में हमें नज़र आती हैं। तो जब हम हैप्पी क्राइसिस या हीलिंग क्राइसिस जब होते हैं उन्हें सप्रेस करते हैं, या हमारे कोई मेंटल इश्यूज आ जाते हैं हमारे घरों में, परिवार में या वर्क प्लेस पे, उनकी वजह से कोई डिजीज़ेस हमारी बॉडी में मैनिफेस्ट होते हैं, या फिर मान लीजिए कि ऐसा कुछ भी नहीं था लेकिन हैप्पी क्राइसिस जो हीलिंग क्राइसिस हुए और सडन हेडेक हो गया, स्टमक एक हो गया, छोटी छोटी प्रॉब्लम्स हो गई और उसके लिए हमने सीधा डॉक्टर के पास जा कर के मेडिसिन्स खा ली या मेडिसिन्स एंड इंजेक्शन्स ऐसा सब कुछ लिया और उसको रोकने की कोशिश की, दबाने की कोशिश की।
मेडिसिन्स और इंजेक्शंस। जी।
तो जब ये गलतियां हम करते हैं वहीं से डिजीज़ पैदा होना शुरू होता है।
राइट। राइट। सिस्टर, आप कह रहे हैं हैप्पी क्राइसिस।
जी,
अगर हम देखें जब भी कोई क्राइसिस आता है सबसे पहले हमारी खुशी जाती है, तो ये इसको हैप्पी कैसे बोलेंगे?
क्राइसिस सभी खराब नहीं ना होते, सम क्राइसिस आर गुड। हम क्राइसिस शब्द के डेफिनेशन में ना जाके हम उसके पीछे के महत्व को देखें एक बार।
जी।
Whenever there is some disastrous crisis happening on the earth, जैसे कोविड आया था, तो जब कोविड आया था तो लोगों ने क्या कहा, maximum people used to say अच्छा हुआ कोविड आया, सब बंद हो गया, हम घरों में बैठे, एक दूसरे के पास बैठे, एक दूसरे के लिए समय मिला, एनवायरनमेंट सारा साफ हो गया, एटमॉस्फेयर सारा क्लीन हो गया, मतलब बहुत सारे उसके पॉजिटिव पॉइंट्स भी निकल के सामने आए।
जी। जी।
ऐसे ही जब हमारी बॉडी में हीलिंग क्राइसिस आते हैं, जिसे हम, मैं हैप्पी क्राइसिस बोलती हूँ, तो अगर वो हम समझ लें कि this is happening for my benefit और this is happening for the good health, तो उस समय पर अगर हम उसे सप्रेस नहीं करेंगे तो वो हमें बेनिफिट दे के जाएगा, एडवांटेज दे के जाएगा और मेरी Health को और अच्छा सक्षम बनाने में मदद करेगा।
राइट। सिस्टर, अभी हम ये तो कन्विंस हो गए हैं कि happy crisis are good, they are not bad. अब मैं जानना चाहती हूँ सिस्टर कि इसका लाइक फंक्शनिंग कैसे होता है, या कोई ऐसे टिप्स जो आप दे सकते हैं जिसके थ्रू हम इसे और भी अच्छी तरह से समझ पाएँ?
जी, हीलिंग क्राइसिस दो तीन तरह से होते हैं। नंबर वन, जब बच्चा पैदा होता है तो उसकी इम्यूनिटी पावर बहुत स्ट्रांग होती है।
राइट।
यहाँ पर भी लोग धोखा खा के गलती से एक शब्द बोलते हैं, अरे छोटा बच्चा है तो कमज़ोर है। नो, आप जितने बड़े होते जाते हैं आपकी इम्यूनिटी पावर घटती है। जब आप पैदा होते हैं आपकी इम्यूनिटी पावर सबसे स्ट्रांग होती है।
ओह।
जब एक नन्हे से बच्चे ने जन्म लिया, don't have a look at the size of the body. बच्चे की बॉडी का साइज छोटा है, अंदर उसके जो सिस्टम लगा है वो बहुत पावरफुल है।
वाओ।
इसीलिए तो अगर छोटा सा भी बच्चे के बॉडी के अंदर कुछ फॉरेन मैटर चला जाए या फिर थोड़ा सा भी उसको, जैसे वो स्मॉल जो छोटे किड्स होते हैं, बच्चे होते हैं, इन्फेंट्स होते हैं, तो जो इन्फेंट्स होते हैं as they are on mother's milk और अगर उनको फॉरेन मैटर में कुछ भी आप ऐसा दे दो तो वो तुरंत वॉमिट करते हैं।
जी, इन्फेंट्स होते हैं, यस। राइट, ट्रू,
यस, उनको तुरंत लूज मोशंस हो जाते हैं, डायरिया हो जाता है। तो what is the reason behind it? The body is so perfect, the body का सिस्टम है वो इतना स्ट्रांग होता है कि वो जरा सा भी कुछ अनचाही चीज अंदर गई, बॉडी तुरंत उसको उठा के बाहर फेंकती है।
okay.
Right, this is the functioning of the body. लेकिन हमें क्या लगता है, ओहो बेबी बीमार हो गया, बच्चा बीमार हो गया, भागो दौड़ पड़ो डॉक्टर के पास, ले जाओ इसको, कहीं कुछ हो ना जाए। मतलब we are unable to understand कि जो परमात्मा ने इतना सक्षम शरीर हमें दिया है, उस शरीर के साथ हम इंटरफेरेंस कर रहे हैं। तो we should always look back, ऐसा क्या हमने बच्चे को खिलाया, ऐसा क्या बच्चे को हमने दे दिया जिसकी वजह से उसकी बॉडी ने उसको चीज़ को उठा करके बाहर फेंक दिया।
पर सिस्टर आजकल जो एक वर्ड बहुत ज़्यादा यूज़ होता है वो है इम्यूनिटी।
यस,
इम्यूनिटी वीक होती है तभी हम बीमार पड़ते हैं, राइट?
हम्म,
तो अगर एक बच्चे को वॉमिटिंग्स हो रहे हैं या फिर अ, दस्त हो रहा है या जो भी इस तरह के प्रॉब्लम्स हो रहे हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो अ, उनकी इम्यूनिटी कम है?
नो, इसका ये मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि उनकी इम्यूनिटी कम है।
अच्छा,
इसका मतलब ये है कि उनकी इम्यूनिटी बहुत स्ट्रांग है।
अच्छा, वो कैसे?
Because because the factory factory के अंदर जो मशीन्स लगी हुई हैं, they are working hard, they are working in their best position, they are working at their best possible position it can.
Okay, okay,
Because you see, uh, let us take an example over here. Suppose आप अपने ही घर में सपोज एयर कंडीशनर ही है या एयर कूलेंट है, एयर कंडीशनर है और एयर प्योरीफायर लगा हुआ है, है ना?
जी,
तो एयर कंडीशनर क्या करता है और एयर प्योरीफायर क्या करता है, हमें उसकी सफाई करनी पड़ती है कुछ देर के बाद, सर्विस होती है, यस।
यस, यस,
तो वो जो अंदर एक जाली लगी होती है वो सारी मिट्टी से भर जाती है।
जी,
वाई? क्योंकि वो सारी मिट्टी को हवा में से सोख लेती है।
जी,
जो भी पोल्यूटेंट्स होते हैं हवा में उसको वो अपने अंदर सोख के, अपने अंदर सक करके हमें फ्रेश एयर प्रोवाइड करती है, राइट?
राइट,
तो if that system is not working inside the machine, तो इसका मतलब वो सिस्टम खराब है,
ओके।
अगर वो नहीं सक कर पा रहा है। यस
तो मतलब आप ये कहना चाह रहे हैं कि अगर कोई अनवांटेड चीज़ हमारी बॉडी से, चाहे कोई बच्चा हो या बड़ा हो, अगर वो अनवांटेड चीज़ हमारी बॉडी से बाहर निकल रही है इन डिफरेंट वेज, चाहे वो सर्दी हो गया या बुखार हो गया या जो भी हो गया, सो इट इज़ गुड, मतलब हमारा इम्यूनिटी बेटर हो रहा है।
जी, यस।
वाओ!
इसीलिए मैंने एक वैद्य को सुना था, ही हैड सेड कि इट्स लॉन्ग टाइम बैक, कोई बुजुर्ग थे, उन्होंने कहा था अगर साल में एक बार भी आपको सर्दी खांसी जुकाम बुखार नहीं होता है, इट मीन्स आप कोई बहुत ज़्यादा हेल्दी नहीं है।
मतलब साल नहीं तो दो साल में कभी तो होना चाहिए।
ओके।
थोड़ी बहुत सर्दी हो गई, थोड़ा बहुत फीवर हो गया, या खांसी हो रही है, या फिर दस्त लग गए हैं, मतलब या तो फिर आप ऐसे हैं कि आप योगा बहुत करते हैं, प्राणायाम बहुत करते हैं, आपका रिलीजियसली स्पिरिचुअली आप बहुत फिट हैं, माइंड बिल्कुल साउंड है, कोई इमोशनल प्रॉब्लम्स भी नहीं है, फाइनेंशियली बड़े अच्छे हैं, कहीं कोई स्ट्रेस नहीं है माइंड पे, या तो आप कंप्लीटली बहुत ही अच्छा, खाना पीना भी अच्छा, लाइफस्टाइल भी अच्छा, सब कुछ ठीक जा रहा है, है ना?
पर सिस्टर ऐसा पॉसिबल होता है?
<laughs> मैं इसीलिए कह रही हूँ ना कि या तो ये सब है, फिर तो हीलिंग क्राइसिस भी नहीं होंगे, फिर ये भी नहीं होगा।
Because <laughs> हाँ, राइट, ओके,
लेकिन जहां आपने कुछ गलत खाया, स्टमक आपका उठा के उसको बाहर फेंकेगा। जहां आपने कुछ अनडाइजेशन हो गया, इंडाइजेशन हो गया, ऊपर जाकर के यहाँ तक आपका वो डाइजेस्ट नहीं हुआ तो वो वॉमिट कर देगा। अगर पेट में जाके कोई इंडाइजेशन होगी तो वो थ्रू your stool वो लूज मोशंस हो जाएंगे, वहाँ से मतलब एग्जिट होगा।
loose motions,
या फिर अगर कुछ वायरस या कोई ऐसा आपको तंग कर रहा है तो बॉडी अपना टेम्परेचर रेज करके फीवर चढ़ा देगी। तो कितनी सारी चीज़ें हो जाती हैं। सो सर्दी, खांसी, ज़ुकाम, बुखार मतलब कफ, कोल्ड हो जाए और फीवर हो जाए या लूज मोशंस हो जाए, डायरिया हो जाए, तो these are all healing crisis.
जी, Wow!
And one of the healing crisis skin disease also. If something something is happening inside the body and uh, you say कि कुछ भी ऐसा एलर्जिक रिएक्शन हो गया है, तो कई बार तुरंत स्किन एलर्जी हो जाती है
Okay, राइट,
और आपकी आर्म्स पे या कहीं भी रैशेज हो जाते हैं या छोटे-छोटे दाने निकल आते हैं, स्किन रेड हो जाएगी और वो आपको लगेगा छोटे-छोटे दाने हो गए, पिंपल्स जैसे हो गए हैं, दाने-दाने हो गए हैं, और थोड़ी देर के बाद वो अपने आप ठीक भी हो जाता है।
रैशेज़ हो जाते हैं। जी, जी, राइट,
तो ये चीज़ें जब होती हैं, these are all healing crisis. मतलब क्या, जब भी अंदर कुछ गलत होगा वो उसको उठा के बाहर फेंकेगा। यस।
वाओ!
अब यहाँ पर एक सवाल सबको पूछना चाहिए खुद से, क्या बीमारी को या प्रॉब्लम को या टॉक्सिक वेस्ट को, गंदगी को अंदर छुपा के रखना ज़्यादा अच्छी बात है या उनका बाहर निकल जाना किसी रूप में अच्छी बात है? आप बताएं।
सिस्टर यहाँ पर वही एक पॉइंट आता है जहाँ पर कि मुझे ऐसा लगता है कि वो पेन या बुखार बहुत देर तक सहन नहीं हो रहा है या फिर उल्टियाँ कंटिन्यूअस हो रही है, 10-15 उल्टियाँ हो गई या लूज़ मोशंस हो गए। अपने को लगता है कि कैसे भी मैं ठीक हो जाऊँ। तो लोगों का वही इंटेंशन रहता है कि क्विकेस्ट वे में अगर मैं अपनी बात करूँ तो I want to get healed faster so that मैं काम पे वापस जा सकूँ, मेरी लाइफ फिर से लाइफ नॉर्मल पे आ जाए। तो इसमें गलत क्या है?
<laughs> पहले हमने जो सवाल रेज किया है उसको एक बार सोच के उसका जवाब दीजिए।
<laughs> जी।
कोई भी टॉक्सिक वेस्ट, कोई भी किसी तरह की गंदगी अंदर पड़ी रहे और अंदर दब जाए और अंदर छुप जाए और फिर बाद में किसी बड़ी बीमारी के रूप में बाहर आए, वो ज़्यादा अच्छा है, या सर्दी, खांसी, ज़ुकाम, बुखार, लूज मोशंस के थ्रू वो बाहर निकल जाए, वो ज़्यादा अच्छा है?
हम्म। नहीं। Second one is better.
Second one is better.
Absolutely, absolutely.
You got the answer?
<laughs> Okay.
Yes. Now अब आपकी बात पे आते हैं। अब आपने कहा कि हम, मैं चाहूँगी कि मैं फास्टर ठीक हो जाऊँ, फास्टर हीलिंग हो जाए, जल्दी ठीक होके मैं काम पे वापस जाऊँ।
जी।
Again I would ask one question, आज का अभी का ऑफिस जाना ज़्यादा ज़रूरी है और लेटर ऑन हॉस्पिटल के बेड पे लंबा समय तक लेटना अच्छा है, या एक दो दिन छुट्टी लेके रेस्ट करके बेशक हमारी सैलरी भी जा रही हो दो दिन की, कोई बात नहीं, लेकिन लाइफ टाइम मैं अच्छी हो जाऊँ और मेरा लंबे समय तक मैं बहुत अच्छे से अपनी जॉब पे जा सकूँ और अपना वर्क और अपना बिजनेस कैरी ऑन कर सकूँ और कभी भी मुझे हॉस्पिटल का मुंह ना देखना पड़े, कभी भी मुझे डॉक्टर की ज़रूरत ना पड़े, वो ज़्यादा अच्छा है।
Right. I don't know what to say <laughs> because you're you're absolutely right uh, at this part कि भाई हमको वो दो दिन रेस्ट करना बेटर रहेगा रादर देन आप एक मेजर प्रॉब्लम को सफ़र करेंगे।
<laughs> बताएं। यस। तो just like defence power of the India, ऐसे ही हमारी बॉडी का जो डिफेंस मैकेनिज्म है, it is always ready to fight with anything foreign matter coming inside the body.
Right.
जो फॉरेन मैटर हो, अगर कोई वायरस हो, कुछ अनचाही चीज़ें हो, अनएक्सपेक्टेड एंड कोई ऐसी चीज़ें अंदर चली जाए जो हमारे बॉडी को सूट नहीं करती हैं, तो वो तुरंत उसको बाहर फेंकने के, फेंकने का काम शुरू कर देते हैं।
ओके।
और जब वो होता है, it happens in few ways. सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार, कोई स्किन एलर्जी, फोड़ा फुंसी हो जाएगा, या फिर लूज मोशंस हो जाएंगे, या फिर वॉमिटिंग्स हो जाएंगी। तो जब ये चीज़ें होती हैं, समझ अगर हो ना कि this happened just because of negligence, ignorance और माय मिस्टेक,
ओके।
या तो नेग्लिजेंस हुआ या इग्नोरेंस हुआ या कुछ रॉन्ग खा लिया, रॉन्ग अंदर चला गया, रॉन्ग ट्रीटमेंट ले लिया, कुछ भी ऐसा हुआ, तो then body will work as a defence officer, अंदर से सिस्टम काम करेगा एज अ डिफेंस पावर।
जी।
और अगर हमारा इम्यूनिटी स्ट्रांग है, अगर हमारे डिफेंस पावर स्ट्रांग है बॉडी की, तो फिर हमारी बॉडी एक्टिव मोड में काम करेगी और सारी चीज़ों को उठा के बाहर फेंकेगी। और वो तब तक बाहर फेंकेगी जब तक अंदर से पूरा सिस्टम क्लीन नहीं हो जाता। इसीलिए अगर लूज मोशंस एक दिन में दो बार, दस बार, पाँच बार, छः बार, टेन टाइम्स भी अगर कोई चला जाता है, it's not a problem.
it's not a disease.
Okay.
हाँ, महीना भर आप कहो कि कोई बेड पे पड़ा हुआ है और महीना भर उसको लूज मोशंस लगे हुए हैं, उसके भी कुछ कारण होते हैं that we check when we have a patient with us.
नहीं।
हम चेक करते हैं, हम उनसे बहुत चीज़ें पूछते हैं, तो वो सवालों में जवाब मिल जाता है कि क्यों हो रहा है इसके साथ ऐसा। जैसे yesterday I had a case and they said कि इस बच्ची को हमेशा ही सर्दी रहती है, हमेशा ही उसको आ, मतलब nose is like running nose है और उसको स्नीजिंग और ये सब होता ही रहता है।
Okay. Running nose, या हम्म।
It means that's a problem, that's not a happy crisis.
Right.
Happy crisis का मतलब क्या है? थोड़ी देर के लिए आया है, क्लीनिंग करने आया है, क्लींजिंग प्रोसेस हो रहा है, that is why I call it happy crisis, because it is it is it means cleansing process.
wow!
लेकिन जब परमानेंट लगातार कुछ हो रहा है कि रोज ही पेट दर्द, रोज ही लूज मोशंस या रोज ही फीवर आ रहा है, बार बार फीवर आ रहा है, इसका मतलब हमारे सिस्टम के अंदर कुछ इन्फेक्शन है। There is some infection inside the blood, blood infection है या कुछ और इन्फेक्शन है या कुछ ऐसा हुआ है ज़रूर जिसकी वजह से बॉडी मुझे बार बार ये इंडिकेटर दे रही है कि चेक करो कुछ गड़बड़ है।
ji. Okay.
Then we move towards finding out the disease कि कौन सी बीमारी है, क्या ऐसा हुआ है जिसकी वजह से ये व्यक्ति हर रोज़ सफ़र कर रहा है। छः महीने में एक बार, तीन महीने में एक बार, कभी मंथ में एक बार या साल में एक बार कभी कुछ ऐसा हो जाए, that is healing crisis, that is the happy crisis. Then you should be very happy, this is so good कि मेरी क्लिनजिंग हो रही है।
सिस्टर यहाँ पर एक और सवाल मेरे मन में आया, कुछ लोगों को ना शायद साल में एक ही बार बुखार होता है, कुछ लोगों को हर महीने में महीने महीने बुखार होता है, कुछ लोगों को सर्दी परमानेंट रहती है, तो ये आ, क्या okay then it's a disease.
हम्म, जी। Then it's a disease, then it's a disease, then definitely there is something inside कि जिसकी वजह से वो साइनस बन चुका है।
Okay. अच्छा।
जिसको सर्दी खांसी या कोल्ड या ऑलवेज गेटिंग स्नीजिंग, ये चीज़ टी पॉइंट आपका हमेशा भारी रहता है, आपको नाक में मतलब कि म्यूकस बनता ही रहता है, कफ भी होता रहता है या कोल्ड बहुत जल्दी हो जाता है, then it's a disease, it has it has become sinus.
हम्म।
अगर इसको हमने बार बार सप्रेस किया है, धीरे धीरे वो साइनसाइटिस बन जाएगा।
बिल्कुल।
तो जब साइनस हो जाएगा then it's a disease, it's not a happy crisis.
ये तो बहुत ही अलग पर्सपेक्टिव सिस्टर आज आपने शेयर किया है। I am sure हमारी ऑडियंस ने भी इसे पहले कभी नहीं सुना होगा, मैंने तो बिल्कुल नहीं सुना था, और बहुत कुछ आज आपसे सीखने को मिला हमें। And all thanks to you sister for your valuable time.
Thank you.
Om Shanti. दोस्तों, आज के एपिसोड में हमने बहुत ही कमाल की बात जानी है कि अगर आपको छोटी-मोटी सर्दी, बुखार या लूज मोशंस या इस तरह या फिर इस तरह की कोई भी छोटी बीमारियां हो रही है तो वो एक्चुअली बीमारी नहीं है, वो हैप्पी क्राइसिस है।
ये बात अगर आप ध्यान रखेंगे तो आप महसूस करेंगे कि जो आपकी बॉडी की क्लीनिंग है वो और भी ज़्यादा ईजी होती जाएगी। इस बात के साथ आज के प्रोग्राम को हम एंड करते हैं। कल आपसे फिर मिलेंगे आपके ही शो में Zindgi Bane Asan. ओम शांति।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें। Zindgi Bane Asan, brahma Kumaris Godlywood studio, Shantivan, Abu road. Call eight zero nine four nine one three four eight seven.